बहुत समय पहले की बात है, एक गुरुकुल में बहुत सारे विद्यार्थी पढ़ते थे। उन्हीं में से एक बालक था जिसे चीजें बहुत मुश्किल से समझ आती थी। वो कक्षा का सबसे कमजोर विद्यार्थी था। एक दिन गुरुदेव उससे तंग आ जाते हैं और उसे अपनी हथेली दिखाने को कहते हैं। वो वैसा ही करता है। गुरुदेव उससे कहते हैं, पुत्र, तुम पढ़ाई लिखाई में अपना समय बर्बाद मत करो, घर चले जाओ, क्योंकि तुम्हारे भाग्य में विद्या की रेखा नहीं है। वो विद्यार्थी पूछता है, ये रेखा कैसी होती है गुरुदेव? गुरुदेव होशियार विद्यार्थी के हथेली की रेखा उसे दिखा देते हैं। वो रसोई कक्ष में चला जाता है और एक चाकू से अपनी हथेली में एक गहरी रेखा खींचता है और गुरुदेव के पास वापस जाता है और कहता है, लीजिए गुरुदेव, मैंने अपनी हथेली पे विद्या की रेखा खींच डाली। ये सब देखकर गुरुदेव की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो उसे गले से लगा लेते हैं और कहते हैं, पुत्र, दुनिया की ऐसी कोई भी रेखा तुम्हें विद्या ग्रहण करने से नहीं रोक सकती। और वो बालक भविष्य में महर्षि पाणिनि हुए, जिन्होंने संस्कृत के सबसे बड़े व्याकरण अष्टाध्यायी की रचना की। निष्कर्ष, आप अपनी मेहनत और लगन से अपना भाग्य बदल सकते हैं। और हाँ, लाइफ में है कुछ करना तो इस पेज को फॉलो करो ना।